आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google की फ्रेशर्स रिक्रूटमेंट के बारे में और इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे पॉइंट बाय पॉइंट कि सबसे पहला जॉब की लोकेशन क्या रहने वाली है, then minimum qualification क्या है इस जॉब में अप्लाई करने के लिए। साथ ही में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि जॉब किस तरह की होने वाली है, हमारा पर्टिकुलर रोल क्या रहेगा इस जॉब में, एंड हम जॉब में अप्लाई करने से पहले कैसे इस जॉब के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। साथ ही में हम एंड में पूरा कंप्लीट प्रोसीजर देखेंगे स्टेप बाय स्टेप कि हमें इस जॉब के लिए अप्लाई किस तरह से करना है, फॉर्म हमें किस तरह से भरना है। सो हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. मेरा नाम है शुभम और वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सो सबसे पहला पॉइंट है हमारा कि ये जो लोकेशन है इस जॉब की क्या रहने वाली है। सबसे पहले मैं क्लियर कर देता हूँ, ये जॉब फ्रेशर्स लोग अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में अगर आपको एक्सपीरियंस भी है then also आप इस जॉब में अप्लाई कर सकते हो, यहाँ कोई बहुत बड़ा रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बट बेसिकली ये फ्रेशर्स के लिए जॉब वैकेंसी है। आगे हम देखते हैं कि यार सबसे पहली बात जो मैं आपको बताने वाला हूं वो ये है कि इस जॉब की लोकेशन क्या रहने वाली है। इस जॉब की दो लोकेशंस है, फर्स्ट आपकी बेंगलुरु है, सेकंड आपकी हैदराबाद है। सो ये दोनों ही लोकेशन इंडिया की लोकेशन है इस जॉब के लिए। अब आगे बात करते हैं कि इस जॉब में अगर आपको अप्लाई करना है तो मिनिमम क्या क्वालिफिकेशन आया है Google की साइट से। Then अगर हम यहाँ बात करें मिनिमम क्वालिफिकेशन की, तो यहाँ पर कोई स्ट्रिक्ट क्वालिफिकेशन नहीं है। आपसे ये नहीं बोला गया कि आपको बीई या बीटेक या बीसीए में किसी भी तरह की डिग्री होना कंपलसरी है। यहाँ मेंशन है कि मिनिमम क्वालिफिकेशन में आपको बी की डिग्री हो चलेगा, बीटेक की डिग्री हो तब भी चलेगा। साथ ही में अगर आपको ऐसा कोई प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है इनके कंपैरिजन वाला, अगर ऐसा भी है then also मतलब आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास डिग्री है। अगर डिग्री नहीं है फिर भी आप यहाँ इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। सेकेंड पॉइंट आता है यहाँ पर, आपको एक्सपीरियंस क्या होना चाहिए। देखो डिग्री मैटर नहीं करती, लेकिन अगर वहां आपका सिलेक्शन होता है तो आपको किन्हीं किन्हीं टेक्नोलॉजीज पे काम करना है। लाइक आपको वहां कोडिंग करनी है, प्रोग्रामिंग करनी है, तो यहाँ पर डिग्री नहीं होगा तब भी चलेगा, लेकिन आपको कुछ नॉलेज होना मैंडेटरी है। अगर आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस आती है, लाइक सी आती है, C++ आता है, जावा आती है, पाइथन, अगर इनमें से कुछ भी आता है then आप प्रोसीड कर सकते हो आगे इस जॉब के एप्लीकेशन के लिए। बट अगर आपको इनमें से किसी का भी कोई नॉलेज नहीं है then इसमें आगे प्रोसीड करना आपके लिए सही नहीं रहेगा। अगली बात आती है कि आपको विंडोज, मैक, यूनिक्स, लाइनक्स में भी वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। कैसे एनवायरनमेंट्स काम करती हैं, इनमें एक वर्किंग एक्सपीरियंस होना भी मैंडेटरी है, because आप एक सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट फील्ड में जा रहे हो, ठीक है। Then third चीज आती है कि जो आज की डेट में हमारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, Google आज की डेट में सारी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हुआ, डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम है, मशीन लर्निंग है, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग है, इन सभी के ऊपर जितनी भी आपके दिमाग में लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज आएंगी हर चीज पर user experience design, mobile devices, Android, हर चीज़ पर Google आज की डेट में काम कर रहा है। तो अगर इनमें से किसी में आपको एक्सपीरियंस है then ये बहुत बड़ा एड ऑन है, आपके लिए बहुत बड़ा एडवांटेज है, तो आप ज़रूर अप्लाई करना इस जॉब के लिए, ठीक है। अब इसमें हम बात करते हैं कि प्रेफर्ड क्वालिफिकेशन क्या है। अभी जो हमने बात करी है मिनिमम क्वालिफिकेशन था कि अगर आपके पास बीई बीटेक की डिग्री है तो चलेगा, साथ ही में आपको कंप्यूटर से किसी भी लैंग्वेज जैसे जावा C++ की नॉलेज है, साथ ही में आपको कोई एडवांस टेक्नोलॉजी का नॉलेज है या फिर नहीं है, और आपको मैक, विंडोज, यूनिक्स, लाइनक्स पे किसी पे काम करना आता है। साथ ही यहाँ पर बोला गया प्रेफर्ड क्वालिफिकेशन के बारे में भी। प्रेफर्ड से मतलब है हो तो चलेगा, नहीं है तो कोई बात नहीं। अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री है या फिर पीएचडी की डिग्री है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। Then अब हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आ जाता है जॉब के बारे में। जैसे अभी मैंने आपको इससे पहले ही डिटेल में बताया है कि Google आज की डेट में सारी ही लेटेस्ट टेक्नोलॉजी पे काम करती है और ये जो लिस्ट है ना ये डे बाय डे इंक्रीज ही हो रही है। तो इसीलिए ये जॉब है, यहाँ पर आपको किसी भी नई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करने के लिए मिल सकता है। जैसे कि हम इंफॉर्मेशनल रिट्रीवल की बात करें, डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग की बात करें, लार्ज स्केल डेटा मैनेजमेंट की बात करें, नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग की बात करें, मशीन लर्निंग या फिर artificial intelligence and so on. ये लिस्ट बहुत बड़ी है और ये दिन ब दिन बड़ी ही होती जाती है। तो इनमें से किसी भी चीज के ऊपर आपको काम करने के लिए मिल सकता है। बट अभी अगर हम देखें कि आपका रोल रहने क्या वाला है, हालांकि आप किसी भी टेक्नोलॉजी में काम कर सकते हैं लेकिन एक पर्टिकुलर रोल तो होगा ना डिफाइंड, जिस रोल पर आप काम करोगे। तो यहाँ जो रोल मेंशन है वहाँ ये मेंशन है कि आप किसी भी एक टीम के पार्ट होगे, ठीक है। एंड आपका जो मेन वहां पर रोल है कि आपको जो सॉफ्टवेयर जो भी है उसका आपको डिजाइनिंग भी देखना है, उसका टेस्टिंग भी देखना है, डिप्लॉयमेंट भी देखना है और मेंटेनेंस भी देखना है। इसका बेसिकली मतलब यही है कि जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल, एक किसी भी सॉफ्टवेयर का पूरा SDLC software development life cycle होता है, उस प्रोसेस को आपको कंप्लीटली मैनेज करना है। उसके इनिशियल फेज जिसे हम डिजाइनिंग फेज कहते हैं वहां से लेकर उसके मेंटेनेंस, मतलब बनने के बाद जब स्टार्टिंग में किसी भी सॉफ्टवेयर का डिजाइन होता है, फिर हम उसको बनाने के बाद उसकी टेस्टिंग करते हैं, टेस्टिंग के बाद उसका किसी न किसी इन्वायरमेंट पर डिप्लॉयमेंट होता है सर्वर पर, then उसकी एक मेंटेनेंस चलती है कि अगर उसमें कोई बग आते हैं तो उनको फिक्सिंग। तो आपको कंप्लीट किसी भी सॉफ्टवेयर के लिए पूरा सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट लाइफ साइकिल से कनेक्टेड जितने प्रोसीजर होते हैं, लाइक अजाइल होता है, स्क्रम होता है, सब कुछ मेंटेन करते हुए चलना है। अब बात कर लेते हैं यार कि अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि यार अभी इस जॉब में अप्लाई करने से पहले आप इस जॉब के लिए अच्छे से प्रिपेयर कैसे कर सकते हो कि आपको ये जॉब मिलने में बाकी लोगों से एक अच्छी एडवांटेज रहे। तो आपको अगर इस जॉब में अप्लाई करना है then Google का एक प्रोग्राम है जिसे हम किक स्टार्ट बोलते हैं। इसका जो लिंक है वो अभी आपको स्क्रीन पे यहाँ सामने दिखेगा, स्क्रीनशॉट मैं उसका शो कर दूंगा।
जैसे ही आप उस लिंक को क्लिक करेंगे then आपको जो इंटरफेस दिखेगा, जो विंडो दिखेगी, वहां पर वो पूरा स्ट्रक्चर है जिससे आप इस जॉब में अप्लाई करने के लिए कुछ सीख सकते हैं, जिससे आप आने वाले इंटरव्यूज के लिए रेडी रहेंगे और आने वाली जो आपकी पोजीशन अगर आप सिलेक्टेड होते हो तो उसके लिए भी आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाएंगे। Then ये सारी बातें हो गई कि यार जॉब की क्वालिफिकेशन हमारी क्या रिक्वायर्ड है, क्या लोकेशन है और हमें कैसे तैयारी करनी है। ठीक है, अब बात करते हैं इस जॉब के लिए जो आपको अप्लाई करना है, जो उसका कंप्लीट फॉर्म भरना है, वो स्टेप बाय स्टेप आप कैसे भरोगे। तो सबसे पहले जो स्क्रीनशॉट मैं यहाँ शो करूंगा वो उस विंडो का है जहां पर आपको अप्लाई का बटन मिलेगा। जो विंडो आपको अभी सामने दिख रही है इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा। आप जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेंगे then आप रीडायरेक्ट हो जाओगे इस विंडो पर और यहाँ पर स्क्रीनशॉट में अभी आपको दिख रहा होगा अप्लाई बटन। आपको सबसे पहले स्टेप में करना क्या है, इस ब्लू कलर के अप्लाई बटन पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस अप्लाई बटन पर क्लिक करते हैं then आपको जो स्क्रीन दिखेगी वहां एक कंप्लीट आपको फॉर्म विजिबल होगा। तो सबसे पहले जहां भी आप ब्राउजर में ये स्क्रीन खोल रहे हैं, सबसे पहले आप अपने किसी भी Google अकाउंट में साइन इन होने चाहिए, जिस Google अकाउंट से आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है। Then आपको आगे क्या करना है, आपको इस फॉर्म में डिटेल्स भरनी है। तो सबसे पहली डिटेल जो यहाँ पर आपको फिल करनी है वो है आपका रिज्यूमे अपलोड करना है। रिज्यूमे बहुत अच्छे से बना लेना। अगर आपको जिन भी टेक्नोलॉजी में एक्सपीरियंस है उसको ज़रूर मेंशन करना, because सबसे पहली चीज़ और मेन इंपॉर्टेंट चीज़ रिज्यूमे ही है। हर कंपनी उसी को दिखती है और Google भी यहाँ पर रिज्यूमे पे ही फोकस करने वाली है। Then उसके बाद बात करते हैं थर्ड पॉइंट की। थर्ड पॉइंट है कॉन्टैक्ट डिटेल्स। रिज्यूमे के बाद जो नेक्स्ट सेक्शन आपको फॉर्म में दिखेगा वो है कॉन्टैक्ट डिटेल्स, जहां पर आपको अपनी सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स फिल करनी है। जैसे आपको अपना नेम भरना है, एड्रेस भरना है, कंट्री भरनी है, स्टेट भरना है, पिन कोड भरना है, ईमेल एड्रेस आपका पहले से ही आ रहा होगा जिस ईमेल से आप साइन इन है। Then आपको अपना फोन नंबर भरना है और एक वेबसाइट का ऑप्शन है जो कि ऑप्शनल है। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है, अपना पोर्टफोलियो है, then उसको आप लिंक वहां पर डाल सकते हो, अदरवाइज कोई मैंडेटरी चीज नहीं है। Then fourth step आता है हमारा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। आपकी जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है अब आपको उसकी डिटेल्स भरनी है। अगर आपकी कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, लाइक कोई बीटेक की डिग्री है, तो आपको वहां पर उस बॉक्स पर जो रेडियो बटन दिख रहा है वहां पर येस क्लिक करके अपनी डिटेल्स फिल करनी है, अदरवाइज आप नो पे क्लिक कर सकते हो। उसके बाद अगला पॉइंट है हमारा, इसके नीचे आ जाता है वर्क एक्सपीरियंस। अगर आपको वर्क एक्सपीरियंस है then आप रेडियो बटन पे येस क्लिक करके अपनी डिटेल्स भर सकते हैं, अदरवाइज आप नो पे क्लिक कर सकते हैं। और लास्ट में है कवर लेटर, जो कि मैंडेटरी नहीं है, वो पूरी तरह से ऑप्शनल है और Google भी उसको रिक्वायर नहीं करती है, because जितनी भी चीजें हैं Google फोकस करेगा आपके रिज्यूमे से। एंड मैं आपको सजेस्ट करता हूं कि आप अपने रिज्यूमे में हर चीज मेंशन करना, because Google पे इतनी सारी एप्लीकेशन आएंगी कि वहां पर मैनुअली स्कैन भी नहीं होता है रिज्यूमे। उनके इंटेलिजेंस सॉफ्टवेयर से ही वो लोग रिज्यूमे को हाईलाइट करते हैं, देखते हैं कि उनको जो रिक्वायरमेंट्स है उनकी, कौन सा रिज्यूम है उस रिक्वायरमेंट्स को मैच करता है। तो आप कीवर्ड डाल के मशीन लर्निंग या फिर जो भी है आपकी क्वालिफिकेशन, अगर आपको जावा आता है, C++ आता है, कोई सर्टिफिकेट है जिसकी ब्रांड वैल्यू है, वो सब अपने रिज्यूमे में मेंशन करना, because उन्हीं से वो रिज्यूमे पिक होकर शॉर्टलिस्ट होते हैं। तो ये था कंप्लीट प्रोसीजर आपको कैसे इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। I hope ये वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। अगर वीडियो काम की रही हो, आपको कुछ भी अच्छा लगा हो, then इस वीडियो को लाइक करना, इस चैनल को SUBSCRIBE जरूर करना और बेल नोटिफिकेशन आइकन को जरूर प्रेस करना, जिससे ऐसी ही नई वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। And thank you for watching this video. इस वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। And thank you for watching this video. Have a nice day, keep rocking, bye bye.